हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB live। दोस्तों आज की bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़। बिहार में अगले 48 घंटे के बाद मानसून का आवागमन होने वाला है, जो कि पूर्वी बिहार के कटिहार और किशनगंज जिले के रास्ते प्रवेश करेगा। मौसम वैज्ञानिक आनंद शंकर ने बातचीत में पूर्वानुमान जताते हुए कहा कि आज से चार दिनों तक पूर्वी बिहार के किशनगंज, पूर्णिया, भागलपुर, मधेपुरा, सुपौल, अररिया समेत कई जिलों में आंधी, गरज, वज्रपात के साथ बारिश की संभावना है। वहीं उन्होंने कहा है कि इस बार सही समय से बिहार में मानसून का आवागमन होगा। एक जून से अब तक संतावन मिलीमीटर बारिश हुई है, जो कि सामान्य से ज्यादा है। मौसम वैज्ञानिक की माने तो अगले चार महीनों तक बिहार में मानसून सक्रिय रहने की संभावना है। यानी मौसम वैज्ञानिक का कहना है कि इस बार आठ सौ पंचानवे मिलीमीटर से लेकर एक हजार पचास मिलीमीटर मानसून की बारिश की संभावना है। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने हाल ही में ऐलान किया था कि देश भर के स्कूल कॉलेज 15 अगस्त के बाद चरणबद्ध तरीके से खोले जा सकते हैं। संक्रमण के चलते स्कूल और कॉलेज समेत अन्य शिक्षण संस्थान तीन महीने से बंद हैं। संक्रमण की वजह से 16 मार्च को ही इन्हें बंद कर दिया गया था। स्कूल खोलने को लेकर देश के अलग-अलग राज्यों में लगातार विचार विमर्श का दौर जारी है। लॉकडाउन के बीच प्राइवेट कंपनियों को बड़ी राहत देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने गृह मंत्रालय के फैसले में बदलाव किया है। गृह मंत्रालय ने कहा था कि लॉकडाउन के दौरान काम बंद होने के बावजूद कंपनियां अपने कर्मचारियों को पूरी सैलरी दें। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को बदल दिया है। अदालत का मानना है कि इस मामले का हल प्राइवेट कंपनियों और इसमें काम करने वाले कर्मचारियों को आपसी बातचीत से निकालना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से कहा है कि वह उन कंपनियों के खिलाफ कोई भी सख्त कार्रवाई न करें जो अपने कर्मचारियों को सैलरी नहीं दे पा रही है। भारत में नकली नोटों का कारोबार रुकने का नाम नहीं ले रही है। 10 जून को एक बार फिर से पुणे में करीब 10 करोड़ रुपए के नकली नोट पकड़े गए हैं। पकड़े गए नोट 2000 रुपए और 500 रुपए के नकली नोट हैं। यूं तो सरकार ने फेक करेंसी पर रोक लगाने के लिए पुराने बड़े नोटों की जगह नए नोट लाने का फैसला किया था और नोटबंदी किया था, लेकिन इसके बावजूद भी बाजार में फेक करेंसी पर पूरी तरीके से लगाम नहीं लगाई जा सकी है। ये खबर देश के बड़े न्यूज चैनल न्यूज 18 में छपी थी, उन्हीं के हवाले से ये खबर आप तक पहुंचाए हैं। बिहार विधानसभा चुनाव में 2015 जैसा राजनीतिक हश्र ना हो, इसके लिए असदुद्दीन ओवैसी पार्टी एआईएमआईएम ने खास रणनीति बनाई है। बिहार की सियासी जंग फतेह करने के लिए विधानसभा सीटों को चिन्हित कर लिया गया है। एमआईएम ने बिहार में ए प्लस, ए और बी ग्रेड में विधानसभा सीटों को बांटा है। बिहार के सीमांचल और मिथिलांचल इलाके की मुस्लिम बाहुल्य सीटों पर जीत की उम्मीद ओवैसी लगाए हुए हैं, लेकिन क्या सियासी गुल खिलाते हैं ये तो वक्त ही बताएगा। एमआईएम युवा प्रदेश अध्यक्ष मोहम्मद आदिल ने बताया कि बिहार में मुस्लिम मतदाता जिन सीटों पर बत्तीस फीसदी से ज्यादा है उसे ए प्लस में रखा गया है। ए प्लस के तहत 20 सीटें चिन्हित की गई है, जिनमें से सीमांचल की 16 सीटें शामिल है। इसके अलावा दरभंगा की 2 सीटें, मधुबनी की 1 सीटें और चंपारण की 1 सीट शामिल है।
बिहार में 243 विधानसभा सीटों में से सैंतालीस सीटें ऐसी है जहां मुस्लिम वोटर निर्णायक स्थिति में हैं। इन इलाकों में मुस्लिम आबादी 20 से 40 प्रतिशत या फिर इससे भी अधिक है। बिहार की 11 सीटें हैं जहां 40 फीसदी से ज़्यादा मुस्लिम मतदाता हैं और 60 सीटों पर 30 फीसदी से ज़्यादा है। इसके अलावा उनतीस विधानसभा सीटों पर 20 से 30 फीसदी के बीच मुस्लिम मतदाता है। मौजूदा समय में बिहार में 24 मुस्लिम विधायक हैं। सीएम नीतीश कुमार ने आज अंतिम दिन पार्टी के नेताओं से चर्चा की और बातचीत की और आगामी विधानसभा चुनाव के लिए लग जाने का आह्वान किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि कुछ लोग कहते हैं कि वर्ष 2005 और 2010 के काल में तो काम हुआ, लेकिन दूसरे और तीसरे कार्यकाल में कोई भी काम नहीं हुआ है। ये बेकार की बातें हैं, इसका कोई मतलब नहीं है। कुछ लोग इस तरह का अफवाह उड़ाते रहते हैं, हमको इन सब बातों से कोई भी मतलब नहीं है, हम तो काम करते हैं और आगे भी करेंगे। मुख्यमंत्री ने जेडीयू नेताओं से वर्चुअल कॉन्फ्रेंस से जुड़ते हुए कहा है कि कुछ लोग समाज में झगड़ा लगाना चाहते हैं और तनाव बढ़ाकर अपना हित साधना चाहते हैं। वे समाज में सांप्रदायिक तनाव बढ़ाकर अपनी ताकत बढ़ाने की कोशिश करते हैं। वैसे दलों की मंशा होती है कि तनाव बढ़ाकर एक पक्ष का वोट ले लिया जाए, लेकिन हमको इससे कोई भी मतलब नहीं है। समाज में सद्भाव रहे, हम इसके लिए काम करते रहते हैं, हमको वोट से कोई भी मतलब नहीं है। ये बानी है सीएम नीतीश कुमार जी का। बिहार विधानसभा चुनाव के लिए सियासी दलों ने अपनी तैयारियां प्रारंभ कर दी है, यानी कि शुरू कर दी है। वैसे तो भाजपा चुनावी तैयारी में सभी दल से आगे निकलते दिख रही है। भाजपा ने जहां वर्चुअल रैली और घर घर जनसंपर्क अभियान की शुरुआत की है, तो वहीं अब भाजपा के नक्श कदम पर उनकी सहयोगी दल जनता दल यूनाइटेड भी चलने लगी है। दरअसल जदयू ने बोला है कि वह भी अब भाजपा की तरह वर्चुअल रैली करेगी। रैली की तैयारी पार्टी की ओर से प्रारंभ कर दी गई है। जदयू नेता और मंत्री संजय झा ने बोला है कि वह जल्द ही रैली को लेकर ऐलान किया जाएगा। रैली को जेडीयू अध्यक्ष और बिहार के सीएम नीतीश कुमार संबोधित करेंगे। भारत में संक्रमण की रफ्तार तेज हो गई है। देश में जहां आज संक्रमित लोगों की संख्या तीन लाख पार हो गई है, तो राज्यों के हालात भी लगातार बदल रहे हैं। बिहार में संक्रमण के मामले में तेजी आई है। राज्य में अब पॉजिटिव लोगों की संख्या 6000 को पार कर गई है। शुक्रवार दोपहर 12 बजे तक प्रदेश में पंचानबे नए मामले दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद बिहार में संक्रमित मरीजों की संख्या अब 6000 पार पहुंच गई है। शुक्रवार को आए पंचानबे मामलों में से रोहतास से बारह, कटिहार और भागलपुर से ग्यारह ग्यारह, मधुबनी से दस, सहरसा और समस्तीपुर से आठ आठ, बक्सर से छह, जहानाबाद से पांच, सारण और बेगूसराय से चार चार, अरवल से तीन, भोजपुर, लखीसराय और बांका से दो दो, वहीं गया, पटना, जमुई, दरभंगा, अररिया, किशनगंज और मुजफ्फरपुर से एक एक लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। बिहार के जल संसाधन मंत्री और जेडीयू नेता संजय झा ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तुलना सलमान खान से की है। जी हां, उन्होंने कहा है कि जैसे सलमान खान अपने फिल्म में कहते हैं कि एक बार जो मैं कमिटमेंट कर दी फिर मैं अपने आप के भी नहीं सुनता, उसी तर्ज पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार काम करते हैं। मुख्यमंत्री की तारीफ करने के दौरान मंत्री संजय झा ने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी और उपेंद्र कुशवाहा की भी जमकर तारीफ की है। उन्होंने कहा है कि जीतन राम मांझी योग्य और अनुभवी नेता हैं, उपेंद्र कुशवाहा भी पुराने नेता हैं और उनके सामने तेजस्वी यादव कुछ भी नहीं है।
बिहार कर्मचारी चयन आयोग यानी कि बीएसएससी ने सहायक उर्दू अनुवादक भर्ती 2019 की परीक्षा को दो चरणों में कराए जाने को लेकर नोटिस जारी किया है। कर्मचारी चयन आयोग के नोटिस के अनुसार 2019 में जारी किए गए सहायक उर्दू अनुवादक की भर्ती परीक्षा दो चरणों में कराई जाएगी। प्रथम चरण में प्रारंभिक परीक्षा और द्वितीय चरण में मुख्य परीक्षा ली जाएगी। दोस्तों, इन दिनों अधिकतर लोग यही सवाल कर रहे हैं कि क्या बिहार में फिर से लॉकडाउन लागू होगा, तो उनको मैं यही कहना चाहता हूं कि बिहार में सिर्फ कंटेनमेंट जोन में ही लॉकडाउन लागू है, क्योंकि जनसंपर्क विभाग के सचिव अनुपम कुमार ने स्पष्ट कहा है कि लॉकडाउन के संबंध में बिहार में कोई भी नया निर्णय नहीं लिया गया है, न ही कोई नया निर्देश दिया गया है। केंद्र सरकार द्वारा तीस मई को जारी दिशा निर्देश बिहार में लागू है। केंद्र सरकार की गाइडलाइंस को ही राज्य में सरकार ने अपनाया है, जिसमें सिर्फ कंटेनमेंट जोन में ही लॉकडाउन किया गया है, बाकी कहीं भी लॉकडाउन लागू नहीं है और लॉकडाउन लागू करने का कोई भी फैसला नहीं लिया गया है और न ही इसके बारे में कोई चर्चा हुई है। बिहार में चुनावी साल के दौरान वोटर्स के नाम चिट्ठी लिखने का दौर लगातार जारी है। इसी कड़ी में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी अपने जन्मदिन के ठीक एक दिन बाद बिहार की जनता के नाम एक चिट्ठी लिखी है। लालू प्रसाद यादव ने जन्मदिन पर मिले स्नेह और प्यार को भुनाते हुए इस चिट्ठी में उन सारी बातों का जिक्र किया है जो उनके वोटर्स को अपनी ओर खींच सकती है। लालू प्रसाद यादव ने चिट्ठी में साफ तौर पर लिखा है कि उनकी तबीयत तो साथ नहीं दे रही है, लेकिन फिर भी अन्याय मिटाने के लिए हौसला बुलंद है। बिहार की जनता के नाम लिखे खुले संदेश में लालू प्रसाद ने लिखा है कि तबीयत इतनी साथ नहीं दे रही है, लेकिन हौसला तो अभी भी उतना ही है। लालू ने लिखा है कि मेरे अंदर अन्याय को मिटाने का जुनून अभी भी रत्ती भर भी कम नहीं हुआ है। पुराने दिनों को याद करते हुए लालू प्रसाद यादव ने लिखा है कि आज भी मेरे शरीर में वही ऊर्जा है जिसे लेकर मैं अपने गांव फुलवड़िया से लेकर पटना के लिए चला था। लालू प्रसाद यादव ने आगे लिखा है कि आज मेरे बिहार के लोग सदमे में हैं, दुख में हैं और वे सभी सुविधाओं के अभाव में जी रहे हैं। इन सब से मैं काफ़ी पीड़ा का अनुभव कर रहा हूँ, लेकिन मैं हालात से मजबूर हूँ क्योंकि साजिश की बोरियों में जकड़ा हूँ। मुझे अफसोस होता है कि जो आज़ाद है वह सत्ता में बैठकर भी लाचार है। लालू प्रसाद यादव ने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि आज हम मजबूर हैं, अब सबसे दूर हैं, लेकिन तेजस्वी यादव आपके साथ है, तेजस्वी को आपके साथ की जरूरत है। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग ने सभी प्रारंभिक तैयारियों को पूरा करने का निर्देश दिया है। आयोग ने मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी बिहार को इस संबंध में जिलों में ईवीएम को मंगाने, सभी बूथों का भौतिक निरीक्षण सहित अन्य कार्य को समयबद्ध तरीके से पूरा करने का निर्देश दिया है। बिहार चुनाव को लेकर पहली बार चुनाव आयोग के स्तर से ये कदम आयोजित की गई। बिहार सरकार के सूचना जनसंपर्क मंत्री नीरज कुमार के आरोपों को लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा है कि लालू प्रसाद पर जो भी आरोप लगाए गए हैं वे सब बेबुनियाद है। उनकी संपत्ति और जमीन को लेकर जो आरोप लगाए जा रहे हैं उनका कोई आधार नहीं है। चुनाव आयोग को चुनाव के वक्त जो जमीन और संपत्ति घोषित की जाती है ये वही है।
इसके अलावा कुछ नहीं है। तेज प्रताप यादव जब चार साल के थे तब कौन से कानून के तहत उनके नाम पर जमीन की रजिस्ट्री हो सकती है? जब तक कोई भी बालिग नहीं हो जाता है तब तक ऐसा नहीं हो सकता है। तरुण यादव तेजस्वी यादव का ही निकनेम है। जी हाँ, आपको ये भी बता दूं कि तेजस्वी यादव का दूसरा नाम तरुण यादव है। वहीं तेज प्रताप यादव ने भी ट्वीट करके कहा है कि चोर मचाए शोर वाली कहावत चरितार्थ हो रही है। जो लोग खुद लूटने में लगे हैं वही लोग आज राजद पर आरोप लगा रहे हैं। लॉकडाउन में ऑनलाइन कक्षा की पढ़ाई बच्चों को समझ में नहीं आ रही है। इससे बच्चों में चिड़चिड़ापन और स्वभाव में उग्रता आ गई है। छोटी छोटी बातों पर माता पिता के साथ बदतमीजी करने लगे हैं। बात बात पर घर का सामान उठाकर फेंकने लगे हैं। बच्चे के बदलाव स्वभाव के कारण अभिभावक परेशान हैं। अब अभिभावक ऐसे बच्चों को लेकर मनोवैज्ञानिक के पास पहुंच रहे हैं। सीबीएसई की टेली काउंसलिंग में भी आए दिन ऐसे केस सामने आ रहे हैं। पटना, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, पूर्णिया, गया सहित ज़्यादातर जिलों में अभिभावक ऐसे शिकायत कर रहे हैं। बिहार में Pramod Kumar CBSE tele counselling के काउंसलर हैं। उनका कहना है कि लॉकडाउन ने बच्चों को अकेला कर दिया है। इससे बच्चों के व्यवहार में गंभीरता बदलाव आए हैं। बदलाव का परिणाम यह है कि क्लास आठवीं से ग्यारहवीं तक के बच्चे बड़ी तेजी से एकाएक और मनोविकार के शिकार हो रहे हैं। बिहार के सरकारी माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में छठे चरण के नियोजन के लिए अंतिम रूप से चयनित तीस हजार शिक्षक अभ्यर्थियों को अगले माह यानी कि जुलाई में नियोजन पत्र मिल जाएंगे। शिक्षा विभाग ने संक्रमण की वजह से रोकी गई नियोजन प्रक्रिया का संशोधन शेड्यूल जारी कर दिया है। नए शेड्यूल के अनुसार जून को मेगा सूची अंतिम प्रकाशन होगा। 14 जुलाई को नगर निकायों और 15 जुलाई को जिला परिषद में नियोजन पत्र बांटा जाएगा। छठे चरण के तहत माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया करीब ग्यारह माह पहले शुरू की गई थी। समय समय पर कई बार अलग अलग कारणों से इसमें बदलाव होता रहा है। पटना विश्वविद्यालय प्रशासन ने एक बार फिर से अपने एकेडमिक कैलेंडर को संशोधित किया है। नए सिरे से सत्र 2020-21 में नामांकन के लिए तिथि जारी कर दी है। पहले नामांकन के लिए 20 जून की तिथि निर्धारित की थी, अब इसे 14 अगस्त तक के लिए बढ़ा दिया गया है। पटना विश्वविद्यालय प्रशासन ने संक्रमण के कारण और लॉकडाउन को देखते हुए नामांकन प्रक्रिया को आगे बढ़ा दिया है। विश्वविद्यालय की ओर से जारी एकेडमिक कैलेंडर के अनुसार नया सत्र 1 अक्टूबर से शुरू होगा। इससे पहले 15 सितंबर तक के कोटा फॉर्म जमा होंगे, जबकि सभी पाठ्यक्रमों में 21 सितंबर तक नामांकन होंगे। इस साल यानी कि 2020 तमाम प्राकृतिक आपदाओं के बीच विश्व पर्यावरण दिवस की थीम प्रकृति के लिए सही समय था, जिसका उद्देश्य लोगों को पर्यावरण के प्रति जागरूक करना था। बिहार के नवादा के कुआकोल प्रखंड के बजियातीपुर के रहने वाले रंजित महतो भी अपनी मेहनत से पर्यावरण की रक्षा करने पर जोर शोर से जुटे हुए हैं। पेड़ों के प्रति अपने प्रेम को लेकर क्षेत्र में लोग रंजित महतो को ट्री मैन के नाम से जानते हैं। इनका नाम ट्री मैन पड़ने के पीछे भी एक बेहद ही संघर्षपूर्ण जिंदगी है।
जी हाँ, दरअसल रंजीत महतो ने अपना पूरा जीवन वृक्षारोपण को समर्पित कर दिया है। रंजीत ने अथक परिश्रम से बंजर जमीन पर हजारों पेड़ उगाकर पर्यावरण को बचाने का कार्य किया है। कौवाकोल के कई इलाकों में रंजीत ने हजारों पेड़ लगाए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इस कार्य के लिए रंजीत ने किसी की मदद भी नहीं ली है और निजी खर्च पर वृक्षारोपण का काम किया है। शुरुआत में इनके द्वारा किए गए कार्य को लोगों ने नहीं सराहा और उन्हें पागल तक करार दे दिया। ऐसे समय में रंजीत ने अपने साइकिल को ही अपनी साथी बना लिया और आज वो सैकड़ों पेड़ लगा चुके हैं। इलाकों में उन्हें अब लोग साइकिल वाले ट्री मैन के नाम से जानते हैं। कल पेट्रोल और डीजल के दोनों रेट में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पेट्रोल का रेट संतावन पैसे प्रति लीटर और डीजल का रेट उनसाठ रुपये प्रति पैसे बढ़ गया है। लॉकडाउन खुलने के बाद आज लगातार छठा दिन है जब पेट्रोल और डीजल महंगा हुआ है। छह दिनों में पेट्रोल और डीजल का दाम करीब चार रुपये प्रति लीटर तक महंगा हो चुका है। आपको बता दूं कि सरकारी तेल कंपनियां कीमतों की समीक्षा करने के बाद प्रतिदिन पेट्रोल और डीजल के रेट तय करती है। इंडियन ऑयल, भारत पेट्रोलियम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम दैनिक आधार पर छह बजे से पेट्रोल रेट और डीजल रेट में संशोधित करती है और जारी करती है। दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहीं तक। कैसा लगा आप लोग को आज का न्यूज़ जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।